अनुभव का दो मिस्रण होने के कारण गलतिया कम से कम होती है और इस अठ्ध में अनुभव का अपना एक बहुत बड़ा महत्व होता है और जब ऐसे अनुभवी साथी सदन से जाते हैं तो बहुत बड़ी कमी सदन को होती है राष्ट को होती है आने वाली पीडियों के लिए जो दिर्णे होने वाले हैं उसमें कुछ कमी रहे जाती है और इसलिए जब अनुभवी लोग जाते हैं उनके लिए हम बहुत कहा जाएगा लेकिन जब अनुभवी नहीं यहां है तब जो है उनकी जिम्मवारी ज़रा और बढ़ जाती है वो जो अनुभव की गाथाया छोड़ के गए है जो बाकी हां रहने वाले हैं उनको उसको आगे बढ़ाना होता है और जब वो आगे बढ़ाते हैं तो सदन की ताकत को कभी कमी महसूस नहीं होती है और मुझे विश्वास है कि आप जो साथी आज बिदाई लेने वाले हैं उनसे हम जो सभी सिखे हैं आज हम भी संकल्ब करें उसमें से जो भी उत्तम है जो स्वेश्ट हैं उसको हम आगे बढ़ाने में इस सदन की पवित्र जगा का जरूर हम उप्योग करेंगे और ताकि देश को समरुद्ध में बहुत काम आएगा एक लंगा समय हम इस चार दिवारों के बीच में बिताते हैं हिंदुस्तान के हर कोनी की भावनाव का है प्रतिमिम, अभिव्यक्ति, बेदन, उमावन सब कुछ यहाँ पर एक प्रभा बहता रहता है और उस प्रभा को हम भी अनुभाव करते रहते हैं लेकिन कभी हमको लगता हुए कग मैंने इस सदन में बहुत कुछ कॉंट्रिबूट किया बहुत सच्चा ही है लेकिन साथ साथ इस सदन ने भी हमारे जीवन में बहुत कुछ कॉंट्रिबूट किया हम सदन को दे करके जाते हैं उससे ज़्यादा सदन से ले करके जाते हैं क्योंकि भारत की विवितताँ से भरी हुई सामाजिक व्यवस्ताओं से अने प्रकार के उताव चड़ाव वाली व्यवस्ताओं से निकली वी चीजे उसको हम प्रति दिन अनुभव करते हैं सुदन में और इसलिए माज यही कहूंगा कि भले हम इन चार दिवारों से निकल रहे हैं लेकिन इस अनुभव को राश के सर्वत्तम हित लिए चारों दिशाओं में ले जाएं चारों दिवारों में पाया हुआ चारों दिशाओं में ले जाएं यह हम सब का संकल्प रहे और हमारी ये भी कोशिश रहे कि सदन में अपने काड़खन में जो महतोपुन चीज़े हमने contribute की है जिसने देश को shape दिया देश की दिशा को मोड़ा है मैं चाहूंगा को उन समृतियों को आप कहीं न कहीं शब्दबद करें कहीं न कहीं लिखें ताकि कभी न कभी ओ आने वाली पीडियों को reference के रूप में काम आएगी कहीं पर भी हम बैठे हो यहां हो या वहां हो लेकिन हर एक ने अपने तरीके से कुछन कुछ ऐसा contribution किया होगा जिसने देश को दिशा दिने में बहुत बड़ी भूमिक आदा कि इसको अगर हम संग्रहित करेंगे मैं समझता हूँ कि ऐसा मुल्यवान खाजाना हमारे पास काम आएगा जो आने वाले लोगों के लिए काम आ सकता है यानि एक इंस्टिटूस लाइज व्यवस्ता के तहर उसका उप्योग हो सकता उसी प्रतार से मैं यह भी चाहूंगा यह आजहादी का अमृत महुत सभार है आजहादी के 75 साल की है हमारे महापुरुशों ने देश के लिए बहुत कुछ दिया अब देनी की जिम्मवारी हमारी है हम यहां से उस भाव को ले करके क्योंकि अब थोड़ा समझ ज्यादा होगा हमारे पास जब यहां से जा रहे हैं तो सभापती जी का बंधन भी नहीं होगा तो आप बड़े खुले बंद से एक बड़े मंच पर जा करके आजहादी के अमृत महुत सवों कि इस महामूले पर्व को माध्यम बना करते हैं आने वाली पीडियों को कैसे प्रेरिद कर सकते हैं उसमें अगर आपका योगदान रहेगा मैं समयता हूँ देश को बहुत बड़ी टाकत मिलेगी बहुत बड़ा लाब मिलेगा मैं सभी साथियों को मैं इंडिविजिल उलेख नहीं कर रहा हूँ तो राजी सभा से जो सांसर रिटार हो रहे हैं उन सांसदों आपको प्रधान मंत्री एक गुडविल फेर जेस्चर दे रहे थे उन्हें कह रहे थे कि आप अपनी जितनी स्पृतियां हो सके उन्हें लिखिए अपने अनवाओं को शेर कीजे ताकि आने वाले वक्त में आने वाली पीडियां वो लोग जो संसद में आना चाहते हैं और अपने लोगों को प्रतिन जित्व करना चाहते हैं उन लोगों तक वो बात पहुंच सके देश की सेवा करना चाहते हैं उन देश की सेवा कर पाएं अपने अनवाओं को लिखें और यहां के अनवाओं जरूर साजा करें रेटाइर हो रहे सांसदों का उन्होंने काया कि आप इस मंच का इस्तमाल आपने जिस भी सवाल के लिए किया है जिस भी परपस के लिए किया है वो आप आगे जाकर के जरूर अपने फीडियों को बताएं यहां पर उदेने के लिए तैयार भी हो गए है तो मैं यह कहूंगा एक शेयर उससे मैं प्रारम्ब करूं जांग कहां से शुरू करें कुछ समझ नहीं आता है कहां से शुरू करें कुछ समझ नहीं आता है आपकी विदाई के जिक्र से दिल बर आता है तो आपकी विदाई से अपना दिल बर के आता है और मैं यह देखा हूं जब आप विदाई की वाशन जब जून में यापर कर रहे थे तो उस वक्त भी बहुत आपकी भावना और आप सभापती जी प्रजान मंत्री जी पिरोद पक्षके नाएक और बहुत से सभी ने मिलके जो उस वक्त बात कही उसको भी मैं देखा और सुना तो इस से यही जाहिर होता है कि अपर हाउस का कितना महत्व है और यह अपर हाउस यह चेंबर आफ आइडियाज है यहां पर पूरे इंटेलेक्ट्वल्स है और हर फील्ड में जो काम करते वह आये हैं बहुत हैं एक्स चीप पिनिस्टर्स हैं एक्स प्राइब इनिस्टर हैं और अनेक मंत्रीगण हैं सबी लोग और हर फील्ड में काम करने वाले नेतागर्ण यहां पर बैठे हुए हैं तो इनका अनुभव बहुत कोई च्छम को भी मिला मैं तो सबसे जुनियर मेंबर हूँ शिर्फ मुझे यहां के दो साल हुआ अभी कंप्लीट नहीं हुआ जुन मों कंप्लीट हो जाए तो मुझे भी सीखना है मुझे सीखने को मिला बहुत से लोगों से और आज हम एप्रिल से लेकर जुलाई तक 2022 के बीच 19 राज्यों के अपने 72 सदश्यों को सात्यों को विदाई दे रहे हैं 19 राज्यों के तो इसमें सभी है रूलिंग आपोजिशन पार्टी के नॉमिनेटेड मेंबर्स सभी सदस यहां पर है तो यह हम सब को यह यार रखना है कि जो यहां पर बहुत से विचारों का आदान ब्रदान होता है और नहीं नहीं चीज़ें हमको सीखने के मिलती है बहुत बार मैं यहां पर जो अच्छी अच्छी भाशन या करते हैं और तरक्बद करते हैं तो मैं उनके बाशन को निकाल लेता हूँ ताकि वो जाके पढ़के कुछ मैं भी समझनूँ और कभी कभी अगर कोई गलत भी कहता है फिर आकर समझाने की भी कोशिश करूँ इस हैस्यत से तो इस वक्त मलिकार जुन खड़ गे थे राजसभा में वेपक्ष के नेता और साथे साथ हम मैं देखा प्रधार मंतरी मोधी ने एक फोटोग्राफ वो सांसद जो की सदन से रेटायर हो रहे हैं राजसभा से रेटायर हो रहे हैं और फिर उसके बाद उनको फेर वैल भी है मेरी कोशिस रहेगी उन सिमाओं का पालन करते हुए अपनी भावनाओं पर अभीवक्त करो अच्छा हमारे यहां विजाई समारम तो है है जा रहे हैं इस साथी लिए जैसे बंगाली में कहते हैं आमी आश्ची या गुजराती में कहते है आव जो कम अगे प्वैसर कहते है तो बाई-बाई लेकिन कहते है कम अगे तो एक प्रकारत है हम तो यह ही चाहेंगे कम अगे टाकि जैसा सभाफाती जी ने कहा कि इतने इतने अनुभाव को दिन के साथ जोड़े हुए है पाटम, चाटम, ताइंटम इतने समाई से यह एक बहुत बड़ी मात्रा में अनुभाव का संपूठ हमारे इन सभी मानुभाव के पास है